मैं सुभावता है अध्यादनिक सुभाव से हूँ वह दिन मेरे लिए वच्छ समानता हूँ जन मुझे पता लगा कि मेरी पत्मी एंसर वक्से पीड़ दो गई है मैं ये निश्य नहीं करता रहा था कि मुझे क्या पुना चाहिए उस वक्त जैसा और जो समझ में आया मैं अलोपेथिक चिकिट्चा की शरण ने गई हुए लगपटेट सांसे उनका अलोपेथिक चिकिट्चा की अंतरगर पिलाच चला मनतु अलोपेथिक चिकिट्चा की अंदुष्पर भाव वह इस रोम के दर में हमें और हमारे परिवाल को भुरूत आतंकित कर रखा था इसी दोरां मुझे अध्यात्म साधना के अंदर दिल्ली में मधू में रोग निवारण शिवर के बारे में पता लगा जब मैंने इनके सायोजक महोद्य से संपरक किया तो उन्हों नहीं कहा कि आप एक बार अवश्या हैं और इस शिवर का लाव होते हैं मन में बड़ी दूर्धा थी कि क्या इस रोग की अंदर इस शिवर से मुझे कोई फैटा मिल पाएगा आने से पहले मेरी बतनी का स्वाच थे कुछ अच्छा नहीं था पूरे एक हफते तक यह है उहा पोग में भीका कि हम जाएं या ना जाएं क्योंकि उनको आने की फिलिंग नहीं हो रही थी किसी भी तरह से उनको मना कर हम इस शक पर आये कि एक या दो दिन बार अपिस चले गएंगे जैसे ही यहां पहुंचे यहां के वातावर ने मुझे बहुत प्रभार्ण किया शुरू के दो या तीन दिन थोड़ा सा हमें इसलिए भारी लगे कि यहां की दिन्चरिया थोड़ी सी लंगी थी कुछ दिन्चरिया की हम आपी नहीं थे परन्तु तीसरे दिन और चोथे दिन हमें इतना अच्छा फील हुआ कि मैं बर्मन नहीं कर सकता आज पांचवा दिन है और मैं जो परिवर्तन उनमें देख रहा हूं वह आश्चरे जनक चमत का एक है उनकी जो परिशानियां थी वो लगभग अगर मैं तो पिचाने प्रतिशत तक दूर हो गई है और अभी दो दिन और हमें यहां लुआ हैं उसके अंदर मुझे लगना है कि वो पांच प्रतिशत जो ढ़ह गई हैं उसमें भी हमें आशातित लाग मिले थी अब अपने बारे में बगाएं गजदी यदिपी मैं इस शिगर में अपने दर्मपत्नी के साथ आया था अपने किसी रोख के लिए नहीं आया था प्रतु यहां आखरके मुझे जो सुकून जो शांती महसूस हुई और स्ट्रेस लिबल अगर मा आज बात करूं दिन में हम बात कर रहते हैं मैं अपनी दर्मपत्नी से बात कर रहा था कि स्ट्रेस लिबल जीरो हो गया उसी तोरान मुझे साथ जी श्रमणी जी मिले जो लोग पर की तरफ जा रहा था तो उन्होंने पुछ है कि क्या बात हो रही है मैंने कर जी आपके बारे में बात हो रही थी कि आपके पास आने के बात में हमारा स्ट्रेस लिबल पीप्ल जीरो हो गया है मैं इस अनभुक को शेर शब्दों में बयान नहीं कर पा रहा हूं जो मुझे यहां अनभुती हो जो आपको जो प्राकरतिक है जो आपकी मेरी आई 49, 49 वर्ष है और मैं शिरी गंगानगर्शी हूं मैं कैंसर रोख से पीड़ी थी 2014 में अप्रायर में हुझे कैंसर हुआ तब मैंने सब पैसे वहले बहिया से सब पर किया था और उसके बाद मेरा आपकी ट्रेटमेंट भी चला काफी कस्ट रहे परंतु इन कस्टों बस आते हुए मैंने फिर भी इसको पार कर ले परंतु इसके शारी विड़ा हैं बहुत इसके साथ और इस कैम में आने से पहले मैं दस दिस से गुमार थी और कर एक महिले से तो मैं उटी ही पारे थी कोई जी रहते हैं दो चार फुलके बनाने हैं तो मैं खड़ी हो गई लेट गई बस इतना सा ही गर्मारी थी और अब यह मुझे तेरा चोड़ा गटे बैरना कोड़े मुझे कोई दिक्कर नहीं और अभी कुल स्वस्त मुझे वेरिकोस वेरिकी प्रोब्लम थी वह मेरे बि जनाट समाप्त हो गए जो आपने अट सा भी कह रहे थे भुगार था जो दस दिन से वो मुझे बिल्कुल लिया था मैं पांच या चार को में बिल्कुल बंदों लिए इतना दिक लाव हो है बहुंच आप जागता जी बहुत जागता जो डेकोस बिल्माले काले चक्ते थे वो मेंने लग बिल्क स्पाफ्त हो गए है जबकि मुझे डॉक्तर पेड़ी बाले मैं उनको दिखाया था उन्हें का कि जहांच आपके स्पोर्स हैं यह उप्रेट करके निकाल आपने आपके आपकी नाड़ी ब्लॉक्स हो गई है तो तो में यह बेकुल भूलके मुझे प प्रिशानियत पुती सारी है ऐसे हिए मुझे प्रिशानिया क्यों कराये तो अब लग रहा है कि मैं स्वस्तू बिल्क स्वस्तू और इसके आपने के बाद जो मुझे लाव मिला है शायद मैरे जीवन मुझे इससे पहले कभी कोई लाव ने मिला हो गा कितनी कीमोर थामजी और रियोत्रपी हो था? मेरी 8 कीमोर ही थी और 28 दिन मेरी रिंगोर रिंगी चली थी और एक सर्चरी थी? एक सर्चरी थी और अभी 10 दिन पहले मैंने अपना उपोर्ट मी रिमूव कर रहा था अभी प्रेट माता उससे मुझे पड़ा परिशानी थी इसके अर्टिपाइक से और से तो तो यह आने किवास पर कुछी मुग हो गया, कुछी नहीं परिशानी है किसी भी तर है थी कोई और अभाव अपना शेयर करना चाहिए आप दूसरों के लिए हाँ करें प्रेशी कॉठाइर अभावाद से अभावाद से अभावाद से आई और मुझ में स्टेज़ विए बहुत ज्यादा है इसके पहले भी त्याम से जटन कियों मगर कभी हिम्मत ने होती थी कि इतने गुडूर के सामने अपना प्रश्न गुण सकना इस ध्याम शीडर में मैं यह बारियर दोरना चाहती हूं इसलिए हिम्मत करके आई हूं और बोलना चाहती हूं शुरू से अध्यात्म की रुची रही है तो कॉलेज के दिनों से पढ़ती आई हूं ओशू, जीडि पृष्नमूर्ती, एकार्ट तॉले, विष्णाथन, रह्मन महार्शी तो सब पढ़ती थी तो वो फिलोसपी ज्यादा सूच करती थी एक हॉड़न जिलेशन साथ से जब महाप्रगीजी को पढ़ी, तब मुझे लगा कि अपना धर्म में भी एक वर्ल्ट क्लास थींकर, एंड रिलिजिस लिडर है एक तम जैसे पूरा एक्स्पोस के अपढ़ना जो दूसरे जैन लोने अरे पास जाती थी वो नॉलिज नहीं मिलता था जो महाप्रगीजी को दूसरे और यहां तक है कि पश्चिन देश में बहुत धर्म काकेशन जादा है और दुख होता है कि अपने धर्म के बारे की लोग जानते भी नहीं जैन धर्म में रीजन्स वह सकते कि शायद अपने बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट है प्रात्री गोजन जमीक अबगर यह अपने में ध्यान पदद की कमी होगी तो जब मैंने इसके पहले विकरशना किया रभी शेंकर जियां कोर्स किया बाबा शेंकर जियां कोर्स किया लेकिन मन में जब से विया प्रभीच को पढ़ी तो मन में हो रहा था नहीं प्रेक्षा घ्यान आपने को ट्राई करना है तो यह कैम्प लगते ही फर्स जब आई हूँ जबकी बैक्रों मेरा तीन और अलग कैट्स का अनभब है उसके अतिनस्ट मेरा मन तुलना करता है बार बार इतना भर्या इसका लग रहा है जो कोर्स का यह इंटिग्रेटर बनाएं के असिस्टम इसका विपष्णा में आपको छोड़ देते हैं बस्वांस को देखो शरीर को देखो दस दिन बोलो नहीं और देखो कोई टूल नहीं है और सीधा सीधा आप इतना छोड़ दो उनको पर इसमें जो है एक देख रहे हैं कि फिजियोजी समझा रहे है ताक एक बोड़ी का मालब बढ़ जाएं मंत्र साधना है जो एकड़ चैनल करते करते हैं ऐसा माहूल बनता है कि वे इतल छोड़ करता है एं संदी जी जो है प्रेक्षा ध्यान कायोग सकत एं उसमें पूरा उनी यो को ओर टो पकंदो लिगे हैं संदी जेसा प्रेक्षा यह विजी आपने से रहे हैं Cody on P duke fang खं़ मुझे इस मुझा बर्पांशन को एक विगा उनुल झाही है उसमें और अफरी समाज नंतिगा कि अपने पनक फिलासी के सौत में जाएं मैं सौ्ट है मैं उसमें प और आपनों वोसे रिफेस्ट एक कैसे इसका एंट्रेस्मेंट करके, let us reach the masses. वो बस यही है, मेरा अनुग अनुग टॉप क्लास का है, A to Z, everything is being taken care of. बस यही है कि अपने साधक जो है, आए है तो अपने गहस्ती का सुब गुनना चाहिए, खाने में जैसे ही देते हैं, साधा उडेना चाहिए, और बर्ती चाहूंगी चाहिए, और साधकी में आये हैं, लोग साधा ज्यादा करें, और बाड़ी को करें. बहुत बहुत हैं, अच्छा कॉता है. मैं निर्बला को धरी, तिल्ली से ही हूँ, मैं हर साल कहीं, छह साल से कहीं न कहीं केंप में जाती हूँ, विपास्तन जाओना है जाओंगी, नैच्रो थरोपी जाना है जाओंगी, इस बार दो साल समय गई थी, इस बार जब देली में ये पता चला मेरे को जन सब केंप लगा रहे हैं, तो मैं यहां पर आई, और मैं मैं जब मैंने सुना, सुन देही पहले मैं कॉल करी मेरे दाउरान जो पॉंचु किया थी, हैदराबाद कॉल करी, उसके बाद कलकेटा कॉल करी, जो मैरे नाना देह हूँ भी आपकी अप्रसन हुआ है कि डॉक्टर ने मना किया भी देविश को आना जाना करना सफर नहीं कर लेकिंटु की दिदी दी भी आया हैं और आने बात में इन लोगों भी अच्या लग रहा है, और मैं तो क्या बदहूं मत इसी समाज में जीती हूँ ने बहुत अच्छा लगता है, और बहुत अच्छा लग रहा है कि यहां मैं सम्ण HUji सिखा रहे हैं, इधर जैन सामनी इत बराबर लगते रहे और उसमें मेरा कोई भी सायोग चाहिए, तो मैं एनी टाइम हाजिर। मैं आए के साथ में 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 बहुत अच्छा है, सिस्टमीटी का साम चाहिए, मेरी वाई की बूद रूजाए जराना आए, एक नाए. मैं कमत चोरणिया, तो दे जवाद, ये लेवल सुनकर के रिकोर्ड करें, डारेक्ट कनेक्टे नहीं चाहिए. मैं कमत चोरणिया, मेरी पती की बीमानी के वज़े से, एक फुटूं में बताईये, या अपने आपके लिए एक निगेटिविटी बहुत ज्यादा आती थी लाइफ में. सबसे पहले मेरे को यहां आने के बार में पॉजिटिविटी का एहसास हुआ. बहुत सी किताबे मैंने पड़ी, बहुत से मारसा के सालिद्य में भी आई है. परन्तु यहां पे आने के बार में लाइफ को कैसे जीना है, और लाइफ को कैसे बिमारी से चुकारा पाना है, या लाइफ को कैसे आगे बढ़ाना है. यह चीज की मुझे अनुपती हुए और इसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ इस संस्ता को, जो आरोगय की इकल बहुत बढ़ी मिसाल है, जो आगे जाके सभी अपने इंडिया, इंडिया के बाहर ऐसे क्याम लगाने से, सबको इसका फाइदा होगा, यह शाय की मिचानodar माता एक जाएदा हुए यह चर्याम जाग पारॉ हुए इससथिए चाहँ चाहँ, कुछ जा सब्सक्री आरोगय के इसकी हुए पर इसकी जालकार री, कहीं सब्सक्राइज रिंदाना काहँ, यह, हम्दो नहीं साथ खाष्यों से भीयारा आर ग्याद उन्या अच्छा लगा, मैं अपना अनुभा मनाना जाता हूं कर लें, शुरू शुरू के तीन देन तो ऐसे ही दिमर के, कोई ध्यान लगता नहीं था